Hello everyone, welcome back to my channel. So आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छा कर रहे होंगे। सो, भगवान के आशीर्वाद से हमने आज का दिन स्टार्ट करा है और ये हमारा MINI BLOG होने वाला है। एक MINI BLOG हमारा असेसमेंट डे का, CERTIFICATION DAY का, जून BATCH का, जो हमारा वन मंथ का कोर्स होता है ऑफलाइन हमारी ACADEMY-DELHI SHALIMAR BAGH में। आज हमारे स्टूडेंट्स का ना असेसमेंट डे और CERTIFICATION DAY होने वाला है। तो स्टूडेंट्स अभी बस आने ही वाले हैं। स्टूडेंट्स के लिए हमने सारे प्रोडक्ट्स वगैरह, वैनिटीज़ वगैरह सब रेडी करे हैं। स्टूडेंट्स आज हमें एक full fledge bridal makeup ready करके दिखाएंगे। वो अपनी मॉडल्स लेकर आएंगे, आउटफिट्स लेकर आएंगे और हमें अपनी एक ब्राइडल पूरी बहुत अच्छे से रेडी करके दिखाएंगे, राइट, जिसका सारा सामान स्टूडेंट्स को अकेडमी की साइड से मिला हुआ है। और आप सब देख सकते हैं ये वो सारे प्रोडक्ट्स हैं जो बच्चों को हमने प्रैक्टिस के लिए दिए हैं और आज उन्हें असेसमेंट डे के लिए भी दिए गए हैं, राइट। और इन सब की हेल्प से वो बहुत अच्छे अच्छे मेकअप करके दिखाएंगे। आप वीडियो को टिल एंड तक बने रहिएगा और आप सब देखेंगे स्टूडेंट्स ने कितने प्यारे प्यारे मेकअप लुक्स क्रिएट करे हैं, राइट। इस BATCH में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे जो फ्रेशर थे, जिनको ब्रश पकड़ना भी नहीं आता था और आउट ऑफ दिल्ली से आए थे। हमारी जो अकेडमी है दिल्ली में है, दिल्ली के बाहर से स्टूडेंट्स आए थे, हमारी अकेडमी ज्वाइन की थी और एक सपने के साथ एक, एक सपने के साथ आए थे कि हम प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट बनेंगे और आज उनका वो सपना पूरा होने वाला है। और स्टूडेंट्स ऑलरेडी आ चुके हैं, स्टूडेंट्स ने अपने मेकअप स्टार्ट कर दिए हैं। ये हमारे स्टूडेंट्स हैं और स्टूडेंट्स ने स्टार्ट कर दिए हैं अपने मेकअप। स्टूडेंट्स ने सब मॉडल्स के बिफोर लिए थे सबसे पहले और उसके बाद स्टूडेंट्स ने स्टार्ट करा है आई मेकअप से। और आप देख सकते हैं मैं एक एक स्टूडेंट्स को देख रहा हूँ बट मैं उन्हें बता नहीं रहा, राइट। और मैं गाइड कर रहा हूँ कि मतलब वो कैसा, मतलब क्या मैंने पूछा उनसे कि आप कैसा करने वाले हैं, क्या सोचा है आपने, कैसा लुक आपने प्लान करा है अपने माइंड के अंदर, वो सब कुछ मैंने स्टूडेंट से पूछा, राइट। और आप सब देख सकते हैं ये हमारे स्टूडेंट्स हैं, राइट। हुआ ये इस वीडियो के अंदर वॉइस हमारी ऑलरेडी थी, राइट, बट क्या हुआ कि हमारा जो बैकग्राउंड म्यूज़िक था जो हमारे स्टूडियो में चलता है, अकेडमी में चलता है, तो अगर उसके साथ मैं इसकी वॉइस डालता तो उस पर कॉपीराइट आ जाता, राइट। तो इसकी वजह से मेरे को इसको वॉइस ओवर करना पड़ा है। अदरवाइज़ अगर मैं इस वॉइस के साथ डालता स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स के बहुत अच्छे अच्छे रिव्यूज़ थे, फीडबैक्स थे, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था स्टूडेंट्स का। और स्टूडेंट्स ने मेनली असेसमेंट डे को एक टेस्ट नहीं समझा, एक पूरा कि जैसे हम रियल क्लाइंट को रेडी करते हैं वो स्टूडेंट्स ने हमें करके दिखाया। बहुत ही इंजॉय करा स्टूडेंट्स ने। पर्सनली जैसे मैं इंजॉय करता हूँ मेकअप को, वैसे ही स्टूडेंट्स ने बहुत इंजॉय करके मेकअप करा है और बहुत प्यारे प्यारे लुक्स क्रिएट करे हैं। अभी ये ड्यूरिंग द प्रोसेस है, कुछ स्टूडेंट्स ने एयरब्रश करा है असेसमेंट डे पे, फाइनल डे पे। तो एयरब्रश की मशीन भी स्टूडेंट्स को अकेडमी की साइड से ही मिलती है। और ये हमारा वन मंथ का कोर्स होता है ऑफलाइन। हमारी अकेडमी जो है दिल्ली SHALIMAR BAGH में है।
सो आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स के ब्राइडल रेडी होने वाले हैं सबके, और स्टूडेंट्स की ये ना शूट चल रहे हैं, छोटी छोटी क्लिप्स जो हम स्टूडेंट्स को देते हैं वीडियोस के थ्रू, वो स्टूडेंट्स को देते हैं। और आप देख सकते हैं कितना प्यारा स्टूडेंट ने मेकअप करा है, राइट। और स्टूडेंट्स को पर्सनली मैं वही प्रोडक्ट्स देता हूँ असेसमेंट पे जो मैं खुद यूज़ करता हूँ, चाहे वो हाइलाइटर हो या फाउंडेशन हो, कंसीलर हो, लूज़ पाउडर हो, बेस्ट से बेस्ट देने की कोशिश करते हैं स्टूडेंट्स को प्रोडक्ट्स। और आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स ने कितने प्यारे प्यारे मेकअप क्रिएट करे हैं, राइट। एंड जो भी थोड़ा बहुत टचअप वगैरह की नीड थी वो मैंने स्टूडेंट्स से करी और उनको बताया, राइट। बट मेजरली क्या होता है, स्टूडेंट्स खुद कंप्लीट करते हैं और खुद कंप्लीट करते हैं, उनको बहुत एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन मिलती है, खुश होते हैं वो अपने मेकअप को देख के कि हाँ नहीं, हमने बहुत अच्छा मेकअप करा है और हम बहुत अच्छा सीख कर जा रहे हैं और आगे भी हमें ऐसे ही बहुत अच्छे अच्छे मेकअप क्रिएट करने हैं और अपने करियर में खूब ग्रो करना है। और ये हमारे स्टूडेंट्स का एक मॉडल रेडी हो गई है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आया है। आप देख सकते हैं ग्लो कितना प्यारा है, आई मेकअप कितना प्यारा है, बेस कितना प्यारा लग रहा है, राइट। सो ये दूसरे स्टूडेंट हैं हमारे और ये इनका लुक है। और स्टूडेंट्स का पोर्टफोलियो वीडियो शूट चल रहा है यहाँ पे, जो उन्होंने बिफोर आफ्टर बनाए थे वो हमने कंप्लीट कराए स्टूडेंट्स के, राइट। और अब देख सकते हैं कितना प्यारा लुक है। मेरे को पर्सनली बहुत अच्छा लगता है जब मैं अपने स्टूडेंट्स के मेकअप देखता हूँ, मेरे को ऐसा लगता है कहीं ना कहीं ये मेकअप मैंने ही करे हैं, राइट। एक मेरा जो टेस्ट होता है, मेरा जो एक मेकअप का क्रिएटिविटी होती है, वो मेरे को अपने स्टूडेंट्स के मेकअप में दिखती है ना, तो मेरे को लगता है कि हाँ, मेरा बच्चों को पढ़ाना बहुत अच्छा रहा, सफल रहा और बहुत अच्छा स्टूडेंट्स कर रहे हैं। स्टूडेंट्स ने असेसमेंट पे बहुत अच्छा निकाला है, बहुत अच्छा मेकअप कर कंप्लीट करा है। पर्सनली इन सब के मेकअप मैंने देखे, राइट, और आप मानेंगे नहीं, ऑनेस्टली मैंने स्टूडेंट्स के एक एक के मेकअप देखे और बहुत बेसिक कोई एक आध मिस्टेक होगी जैसे लिप्स की या लाइनर की लैश अगर निकल रही है, अदरवाइज उसके अलावा स्टूडेंट्स के मेकअप में कोई भी मिस्टेक नहीं थी, राइट। सबके मेकअप बहुत फ्लॉलेस थे, कहते हैं ना टेन आउट ऑफ टेन वाले मेकअप थे सब स्टूडेंट्स के। और इतना अच्छा मेकअप उन्होंने वन मंथ में क्रिएट करा है। मेरे से काफ़ी बार स्टूडेंट्स पूछते हैं, काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स ज्वाइन करने के लिए आते हैं वो पूछते हैं कि सर वन मंथ में सीख पाएंगे नहीं सीख पाएंगे, इतना सारा मेकअप भी होता है, हेयर भी होता है, तो ये बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो हम सीख पाते हैं नहीं सीख पाते हैं। और आपके सामने रिजल्ट है स्टूडेंट्स का, कितना अच्छा स्टूडेंट्स ने क्रिएट करा है। और ये स्टूडेंट्स के पोर्टफोलियो चल रहे हैं, ये दूसरी ब्राइड आ गई है एंड इनका आप देख सकते हैं, इनका मेकअप भी, इनका आउटफिट बहुत यूनिक था खुद में ही, रॉयल ब्लू कलर, और स्टूडेंट ने मेकअप बहुत प्यारा करा है। अभी आपको पास से भी दिखाएंगे इसी लुक को, राइट। तो पर्सनली जैसा मैं शूट करता हूँ अपने मेकअप्स के लिए, वैसा ही मैं कोशिश करता हूँ कि अपने स्टूडेंट्स को भी वैसा ही पोर्टफोलियो बनाकर दूँ, राइट, अपने इंस्टाग्राम के लिए वो डाल सकें, राइट। तो ये हमारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने ये वाला मेकअप लुक कंप्लीट करा है और बस आपको पास से भी देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं कितना प्यारा वर्क करा है, नीट वर्क है, कितनी अच्छी शाइन है। और ये हमारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने ये मेकअप करे कंप्लीट करा है।
राइट। सो मेरे को पर्सनली बहुत अच्छा लग रहा है कितना प्यारा मेकअप क्रिएट करा है स्टूडेंट्स ने और ये दूसरे स्टूडेंट का मेकअप आ गया है, राइट। इनका भी शूट चल रहा है। पर्सनली जब बच्चे आते हैं, जब जब स्टूडेंट्स कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो स्टूडेंट्स को लगता है कि हम कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, कई बार बहुत कंफ्यूज होते हैं। बट क्या होता है कि हम ऐसे स्टेप बाय स्टेप स्टूडेंट्स को सिखाते हैं ना कि स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे से क्लियरिटी भी मिलती है और उन्हें समझ भी आता है, राइट। अगर आपको भी लगता है कि आप भी मेकअप आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, मेकअप कोर्स के लिए देख रहे हैं, तो डेफिनेटली आप कहीं पर भी आप एक प्रोफेशनल कोर्स ज़रूर ज्वाइन कीजिए, राइट। मिनिमम वन मंथ का ज़रूर होना चाहिए, राइट, क्योंकि वन मंथ एक टाइम होता है जब हम अच्छा उसमें सीख पाते हैं, राइट। और आप हमारी एकेडमी में भी एक बार बात करके देख सकते हैं, डिटेल्स के लिए पता कर सकते हैं, राइट। अगर आपको हमारी एकेडमी का मेकअप पसंद आता है, स्टूडेंट्स का वर्क पसंद आता है, ये हमने एक रील शूट करी है एक सॉन्ग एक सॉन्ग पे, जो कि आपने मेरे पेज पे I think देख ही ली होगी, इंस्टाग्राम पे मैंने अपलोड करी थी, राइट। और तीज फेस्टिवल के लिए स्पेशली अपलोड करी थी मैंने, सॉन्ग के ऊपर थी, बहुत अच्छी रील थी। और ये हमारे स्टूडेंट्स की नोट्स वाली बुक है, जो स्टूडेंट्स ने वन मंथ में नोट्स अपने कंप्लीट करे हैं वो उन स्टूडेंट्स की नोटबुक है। और आप देख सकते हैं कितने प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स ने नोट्स बनाए हैं, राइट। पर्सनली मैं प्रेफर करता बस बस स्टूडेंट्स को पुश करता हूँ कि आपको नोट्स ज़रूर बनाने हैं, सो that कि उनको एक याद रहे कि उनको ऐसे उन्होंने नोट्स बनाए, राइट। स्टूडेंट्स इमोशनल हो गए क्योंकि मैं थोड़ा सा स्टूडेंट्स को समझा रहा था, गाइड कर रहा था आगे करियर के लिए कि आगे उन्हें अब क्या करना है, क्या पाथवे हो सकता है उनका कोर्स के रिगार्डिंग, तो वही सब मैं स्टूडेंट्स को बता रहा हूँ, राइट। और जो लाइफ लेसन मेरे हैं वही मैं अपने स्टूडेंट्स को सिखा रहा हूँ कि आपको सारा ऑनेस्टी के साथ काम करना है, राइट। ऑनेस्टी के साथ और खूब हार्डवर्क करना है और खूब ग्रो करना है इस इंडस्ट्री के अंदर और एक बेस्ट मेकअप आर्टिस्ट और एजुकेटर बन के दिखाना है आपको। और प्लस उसके बाद हम अपने स्टूडेंट्स को ये कॉन्वोकेशन ड्रेस देते हैं, आप सबने देखी होगी मेरे पेज के ऊपर। ये जो ड्रेस है ये एक मैं हर बार कहता हूँ कि ये कोई ड्रेस नहीं है, कोई नॉर्मल ड्रेस, ये एक इमोशन है। जब भी हम ये ड्रेस पहन के सर्टिफिकेट ट्रॉफी लेते हैं ना, तो एक इतना बेस्ट फीलिंग होती है, तो वो स्टूडेंट्स को मिलती है। आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स के फेस पे कितने खुश हैं, राइट। स्टूडेंट्स एक जो हैप्पीनेस है वो उनके फेस पर आपको दिख सकती है कि स्टूडेंट्स कितने हैप्पी हैं, राइट। और ये ड्रेस उन्हें मिल चुकी है। ड्रेस के साथ साथ स्टूडेंट्स को फिर इसके बाद सर्टिफिकेट एंड ट्रॉफी देते हैं। और आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स का सर्टिफिकेशन एंड ट्रॉफी का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट दिए जा रहे हैं, ट्रॉफीज़ दी जा रही है, राइट। वन मंथ का कोर्स पता भी नहीं चलता कि कब निकल जाता है। स्टूडेंट्स आते हैं, ज्वाइन करते हैं और पर्सनली मेरे को जब तक बच्चों के नाम याद होते हैं तब तक वन मंथ पूरा हो जाता है बच्चों का, राइट। और आप देखिए कि मेरे को इस वीडियो में भी कुछ ही स्टूडेंट्स होंगे, अभी रिसेंटली जब मैं वीडियो देख रहा हूँ तो मेरे को किसी स्टूडेंट का नाम भी याद नहीं आ रहा, क्योंकि मैं नाम याद करने में बहुत ही ज़्यादा कहते हैं ना कि एक कंफ्यूज पर्सन हूँ, राइट। बट हाँ, मेरे को बाय फेस हर स्टूडेंट याद रहता है और मैं बहुत सारी ब्लेसिंग्स देता हूँ कि लाइफ में खूब सारा ग्रो करें। और ये हम सब की एक ग्रुप फ़ोटो है जो हम अपनी एकेडमी में अपने स्टूडेंट्स के साथ लगाते हैं और आप देख सकते हैं ये हमारे सारे स्टूडेंट्स हैं। एंड ऐसे ही ये हंसते रहें, खूब सारी मेहनत करें, खूब सारा लाइफ में ग्रो करें और ये मेरी बेस्ट विशेज़ हैं और ये खूब सारा नाम कमाएँ, राइट। सो यहाँ पर हमारा एक सेलिब्रेशन स्टार्ट हो गया है केक कटिंग का। अभी आगे आपको वीडियो में स्टूडेंट्स के रिव्यूज़ देखने को मिलेंगे कि स्टूडेंट्स की वन मंथ की जर्नी कैसी रही, तो आप वो मिस मत करिएगा। अगर आपको लगता है कि आप हमारी एकेडमी ज्वाइन करना चाहते हैं, राइट, तो आप इन स्टूडेंट्स के रिव्यूज़ देख सकते हैं। वीडियो के एंड में मैंने स्टूडेंट्स के रिव्यूज़ डाले हैं, तो मेक श्योर आप स्टूडेंट्स के रिव्यूज़ देखिएगा, स्टूडेंट्स का काम देखिएगा। पेज पर मैंने हर स्टूडेंट का इंडिविजुअल वर्क डाला है, राइट। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं कोर्स के लिए, आप हमारी एकेडमी में कॉल करना चाहते हैं, काउंसलर्स के साथ बात करना चाहते हैं, तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, डिटेल ले सकते हैं। ये सब स्टूडेंट्स की तरफ से मेरे लिए गिफ्ट था, राइट। और मेरे को पर्सनली ये गिफ्ट बहुत अच्छा लगा और ये मैंने अपने घर में अपने ड्राइंग रूम में लगाया भी है। स्टूडेंट्स लेकर आए थे मेरे लिए एंड बहुत ही बेस्ट फीलिंग होती है स्टूडेंट्स की। और जब फाइनल डे होता है, असेसमेंट डे होता है स्टूडेंट्स का, so God bless you all of them. Thank you.
हाय, मैं प्रियंका, मैं बिहार से आई हूँ और आज मैंने फाइनल हमारा मेकअप डे था और मैंने ब्राइडल मेकअप किया है। बहुत अच्छा लग रहा है मुझे और मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ अपने मेकअप से। जैसे दीपक सर ने हमें समझाया है, गलतियों को कैसे रिकवर करना है, ठीक करना है। सर बहुत ही अच्छा बताते हैं, मुझे बहुत, मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ और जिस किसी को भी करना है आप आके कर सकते हैं। मैं तो बहुत खुश हूँ यहाँ के मेकअप से और यहाँ के सब लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से गाइड करते हैं।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम निशु है, मैं वसुंधरा से आई हूँ। Deepak Jain सर की अकेडमी में मैंने मेकअप सीखा था और मेरा आज लास्ट फाइनल है और मैंने आज ये ब्राइडल लुक किया है। देन मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी कि ब्लेंडिंग करने में आइज़ की, तो मैंने बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग किया और सर ने मुझे बहुत अच्छे से समझाया है, हर चीज़ को एक्सप्लेन किया है, वो मुझे सबसे अच्छा लगा। Thank you sir. मैं आप सबको यही कहूँगी, अगर आपको मेकअप सीखना है तो आप दीपक सर के पास ज़रूर आएँ, क्योंकि वो बहुत अच्छे से समझाते हैं। मुझे उनका समझाने का बहुत अच्छा तरीका लगता है। देन हर चीज़ को वो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। अगर आपको भी सीखना है तो आप दीपक जैन सर के पास आएँ।
मेरा नाम सीमा है, मैं आर के पुरम दिल्ली से हूँ। दीपक जैन सर के यहाँ अकेडमी से मैंने एक महीने का कोर्स किया है। आज मैं हमारा फाइनल डे था और मैंने ये मेकअप किया है। अब मैं बहुत अच्छा मेकअप कर लेती हूँ, कॉन्फिडेंस भी है मेरे अंदर, जो सिर्फ और सिर्फ सर की वजह से है। पहले मैं मेकअप कर लेती थी लेकिन उतना अच्छा नहीं कर सकती थी, ना मेरे ना मुझे कॉन्टोरिंग की नॉलेज थी, ना मुझे ब्लश की नॉलेज थी और आई मेकअप में मेरा हाथ बिल्कुल ही ख़राब था। अब मैं बहुत अच्छा करती हूँ। अगर आप भी मेकअप कोर्स कहीं से करने की सोच रहे हैं तो दीपक जैन सर की अकेडमी को मैं आपको रिकमेंड करूँगी, एक बार यहाँ आए। Thank you.
Hello everyone, मेरा नाम मुस्कान है। मैं बिहार मुजफ्फरपुर से आई हूँ। मैंने बहुत दिन से मुझे मेकअप आर्टिस्ट का कोर्स करना था। मैंने बहुत ही मेकअप आर्टिस्ट को सर्च किया है। फिर लास्ट में मुझे दीपक जैन सर का अकेडमी मैंने ज्वाइन किया है। मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मैंने इंस्टा पे फॉलो किया था उन्हें। मैंने बहुत दिन तक उनको फॉलो किया है और फिर लास्ट में मैंने चूज़ किया कि मुझे दीपक जैन सर का ज्वाइन अकेडमी ज्वाइन करनी है। मुझे बेसिक में मुझे कुछ भी नहीं आता था, बस मैं अपना मेकअप कर लेती थी और अब मैंने बेसिक से स्टार्ट किया है और मैंने आज मेरा असेसमेंट था, मैंने इतना अच्छा किया है, मुझे विश्वास ही नहीं था कभी कि मैं इतना अच्छा कर पाऊँगी। और आज मैं आप देख सकते हैं कि मैंने आज कितना ही अच्छा किया है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, आप लोगों को कैसा लग रहा है आप कमेंट करना। और मैं मैं कहूँगी कि आप लोग को भी सीखना हो तो आप दीपक जैन सर अकेडमी को ज्वाइन कर सकते हो। Thank you.
Hello everyone, मैं तनु, मैं बिहार से हूँ। मैं स्टार्टिंग में भी मेकअप करती थी बट मुझे इतनी क्लैरिटी कभी नहीं मिली और ना ही इतना प्रोफेशनल लुक मुझे मिला और इसका सारा क्रेडिट दीपक सर को जाता है। मैं इंस्टाग्राम पे उनका पेज देख रही थी, उस पेज पे मुझे ये लगा कि नहीं मुझे सर के पास जाना चाहिए जो कि मेरी सारी प्रॉब्लम्स और डाउट क्लियर हो जाएगी और वो मुझे यहाँ आकर के मिला है। आपके सामने रिजल्ट है, आप देख सकते हो और मुझे बहुत ही अच्छा लगा यहाँ पे आकर के और मैं भी रिकमेंड करूँगी कि आप लोग भी दीपक सर के पास आकर के क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.
Hello everyone, मेरा नाम स्मृति है और मैं दिल्ली स्वरूप नगर से आई हूँ और मैं यहाँ पे मेकअप कोर्स करी थी और आज मेरा लास्ट फाइनल डे है और यहाँ तक का एक्सपीरियंस मेरा बहुत ही अच्छा रहा। स्टार्टिंग में मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा था कि नहीं हो पाएगा मुझसे, पर दीपक सर इतना अच्छा सिखाते हैं तो आ, मैंने इतना अच्छा मेकअप किया है सिर्फ और सिर्फ उनकी वजह से। उनकी टीचिंग इतनी अच्छी है, सो आप भी यहाँ पे आके सीख सकते हैं।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम आरती है, मैं हरिद्वार से आई हूँ। मैं दीपक जैन सर की मेकअप एकेडमी में मेकअप सीखने के लिए आई हूँ और सर ने हमें इतना अच्छा सिखाया है। ये देखिए, मैंने अपनी फाइनल लुक तैयार किया है ब्राइडल का। आप लोगों को भी अगर ऐसे नॉलेज लेनी है तो आप सर की एकेडमी में आकर सीख सकते हैं। दीपक सर को मैं thank you बोलना चाहती हूँ। थैंक यू सर, आपने हमें इतना अच्छा सिखाया।